ठीक है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और आयोडीन, कार्बन, जो कोल को, ब्रोमीन जल, क्लोरीन इत्यादि अधातुओं के उदाहरण हैं। लेकिन कुछ तत्व धातु और अधातु के बीच के गुणों को दर्शाते हैं, जिन्हें अपने उपधातु के रूप से जाना जाता है। जैसे कि उपधातु के अंदर बोरॉन है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम इत्यादि प्रकार के जो है उपधातु कहलाते हैं। अभी तक ज्ञात तत्वों की संख्या सौ से अधिक है, जिसमें बयानवे तत्व जो प्राकृतिक रूप से प्राप्त है, शेष जो तत्व है वो मानव निर्मित है। अधिकतर तत्व जो ठोस अवस्था में होते हैं। ग्यारह तत्व कमरे के तापमान पर गैसीय अवस्था में है। दो तत्व जैसे कि पारा तथा ब्रोमीन, ये कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में है। गैलियम तथा सीजियम तत्व कमरे के तापमान पर, यानी कि 303 केल्विन तापमान से कुछ अधिक तापमान पर द्रव अवस्था में ले जाते हैं। अब देखिए यौगिक क्या है। तो यौगिक को जानने के लिए अपने उसके मिश्रण के साथ तुलना करेंगे तो हमें यौगिक के बारे में ज़्यादा ख्याल आएगा। तो यौगिक की परिभाषा के अनुसार एक ही यौगिक वह पदार्थ है जो दो या दो से अधिक तत्वों का एक नियत अनुपात से रासायनिक तौर पर संयोजन से बने हुए होते हैं। अब इसके बीच में अंतर देखें तो मिश्रण तत्व या यौगिक केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं, किंतु कोई नया यौगिक नहीं बनता, जबकि यौगिक के अंदर तत्व क्रिया करके एक नया यौगिक का निर्माण करेगा। दूसरा, मिश्रण का संगठन परिवर्तनीय होता है, जबकि नए पदार्थ का संगठन सदैव स्थायी स्वरूप में ही होगा। मिश्रण उसमें उपस्थित घटकों के गुणधर्मों को दर्शाता है, जबकि नए पदार्थ के गुणधर्मों की तरह पूरी तरह से भिन्न होते हैं वो यौगिक। चौथा नंबर, मिश्रण घटकों को भौतिक विधियों के द्वारा सुगमता से पृथक्करण किया जा सकता है, जबकि यौगिकों को घटकों को केवल रासायनिक विद्युत रासायनिक प्रतिक्रिया के द्वारा ही उसे अलग पृथक किया जा सकता है। पांचवा, मिश्रण का गुण उन दोनों मिले हुए तत्वों के गुण के समान होता है, जबकि यौगिक का संगठक पूरे पदार्थ में समान ही रहते हैं। और इसको जानने के लिए अपने कुछ चार्ट के द्वारा समझ सकते हैं। इस चार्ट के द्वारा अपने पूरे पदार्थों की जानकारी प्राप्त की जा सकती है।